हेलो एफ्रिवन, वेलकम टू मैं चानल आज मैं एक फेस्वास की रेवियो कर रही हूँ ये है नेचर ले सेंस गोल्ड इलुमिनेटिंग फेस्वास इसका क्वांटिटी है 65 ml और इसका प्राइस भी है 65 रूपीज ये 2 यर्स सेल्फ लाइब के साथ आता है ये फेस्वास हरवल नहीं है दोस्तों इसमें बहुत सारे केमिकल्स भी डाले हुए है इसका इंग्रेडियन्स लिस्ट आप स्क्रीन पर दे सकते हैं दोस्तों इसमें सारे इंग्रेडियन्स की लिस्ट दी हुई है इसमें परफ्यूम है sodium, sulfate और paraben भी है जो हमारे skin के लिए अच्छे नहीं है और ये एक non animal tested product है दूस्तों इसका मतलब ये skin पर ज्यादा हर्म नहीं करता cruelty free और 100% vegetarian product है इसमें लिखा है कि इस फेस्वस में gold particles और natural aloe vera है जो हमारे skin के लिए बहुत अच्छा है इसमें लिखा है कि इस फेस्वस हमारे skin को deeply clean करता है freshness देता है और young look देता है और mildly exfoliated भी करता है और skin को soft, smooth और illuminating radiant भी देता है ऐसा इसका दावा है मैं nature sessions के सारे फेस्वस यूज़ कर चुकी हूँ दूस्तों सभी फेस्वस को कभी कभी बदल बदल के यूज़ करती हूँ इस फेस्वस को भी मैं यूज़ करती हूँ ये भी मुझे अच्छा लगता है ये फेस्वस जैसा claim करता है इसका result बैसा ही आता है दोस्तों इससे यूज़ करने से मेरी skin soft और smooth फील होती है दोस्तों ये एक all skin type फेस्वस है मेरी skin oily है ये दोगंटी तक oil को control करता है और ये सारे season में suit करेगा गर्मी में भी ये अच्छा काम करता है और मनसुन के लिए भी अच्छा है ये skin को dry नहीं करता मस्चराइज रखता है और oil को भी ज्यादा आने नहीं देता ये 100% travel friendly है बिल्कुल भी leakage की problem नहीं होती इससे और इसका texture आप देख सकते हैं दोस्तों ये aloe vera gel जैसी thick form में आता है gel form में आता है और इसमें जो gold particles gold dust हैं ये आप देख सकते हैं जो sign कर रहा है ये gold dust है मैंने इसे local market से purchase किया है दोस्तों आप चाहें तो इसे online भी ले सकते हैं online और भी स़स्ते में आएगा अगर आपको मेरी video helpful लगी तो इसे like कीजिए और video देखने के लिए thank you मैंने विए और आपको में तो बापको प्राप्ट ये आपको भी संपूँ और उग्स अग्स इसे जब और आपको जब डपको तो इसे जब को आपको प्रबस्ते हैं